तो जय नमस्कार साथियों, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हूँ स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी भी RPF एसआई कांस्टेबल 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिए स्टूडेंट आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट आज की इस क्लास के अंदर साइंस के 50 मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों का संग्रह आज की इस क्लास के अंदर लिया गया, जो कि आप सभी के आरपीएफ परीक्षा में बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों का संग्रह हो जाएगा। तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि परीक्षा देने से पहले आप लोग इस क्लास को एक बार जरूर देखें, क्योंकि आज की क्लास आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड होने वाला है। तो चलिए स्टूडेंट आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं आप सभी के पहले प्रश्न के साथ, और आप लोग हो सके तो हर एक प्रश्न का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है ना, जिससे क्या होगा कि आप सभी के अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि आप सभी कितने क्वेश्चन को सोल्व कर पा रहे हैं। तो चलिए पहले प्रश्न की ओर बात करते हैं। पहला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा। पहला प्रश्न कर रहा है कि जीवन की मूलभूत इकाई क्या है। जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? ऑप्शन नंबर ए में है कोशिका, बी में है अंग, सी में ऊतक और डी में नाभिक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि कोशिका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आप सभी के जीएस के क्लास करना किस लिए इंपॉर्टेंट है, मैं आपसे बता रहा हूं कि आप लोगों को जीएस से क्लास करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि जीके के क्लास तो जीके के जो क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में बहुत स्टूडेंट उसको कवर अप कर पाते, लेकिन जीएस वाले जो जो पेपर होता है उसमें बहुत ज़्यादा डाउट होता है। इसलिए आप लोगों की आज की क्लास करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आज की क्लास के अंदर ऐसे बहुत सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया गया जो कि आपसे के एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सेकेंड नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। यहाँ पर आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग पादप कोशिका में पाया जाता है किंतु जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि क्लोरो क्लोरो लास्ट हो जाएगा, प्लास्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं। आप सभी का थर्ड नंबर प्रश्न है कि कोशिका का जीवित अंग अंश, कोशिका का जीवित अंश जीव द्रव्य कहलाता है, यह किससे बना होता है? यह किससे बना होता है?
तो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि कोशिका द्रव्य, कोशिका को, केंद्र द्रव्य और अन्य कोशिका से बना होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का फोर नंबर प्रश्न है, कह रहा है कि 80 परसेंट से अधिक कोशिका यानी कि सेल में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? 80 परसेंट से अधिक कोशिका में पाया जाने वाला पदार्थ है प्रोटीन, चर्बी, खनिज या जल। तो फोर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि जल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का फाइव नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं में नाभिक नहीं होता है? निम्नलिखित में से किस कोशिकाओं में नाभिक नहीं होता है? तो फटाफट फाइव का राइट आंसर बताइएगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में है मूल रोम कोशिका, ऑप्शन नंबर बी में है लाल रक्त कोशिका, ऑप्शन नंबर सी में है प्लेटलेट, ऑप्शन नंबर डी में मोनोसाइट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी यानी कि लाल रक्त कोशिका। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का सिक्स नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से कोशिकाओं के आत्मघाती बैग कहे जाते हैं? निम्न में से कौन से कोशिकाओं के आत्मघाती बैग कहे जाते हैं? तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि लाइसोसोम्स। लाइसोसोम्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास स्टूडेंट आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे। क्योंकि आप लोग और ऐसी बेहतरीन क्लास को करना चाहते तो आप लोग अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेते, बेल आइकन को प्रेस कर लेते तो आपके पास वो सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप लोगों के फ़ोन में सबसे जल्द पहुंचने वाला। तो फटाफट अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए सेवन नंबर प्रश्न की ओर बात करते हैं। आप सभी का सेवन नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित कोशिका अंगों में से कौन सा एक अर्ध पारगम्य है? अर्ध पारगम्य है। तो सेवन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि कोशिका झिल्ली हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा कोशिका झिल्ली।
चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का एट नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको कोशिका का पावर प्लांट भी कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसको कोशिका का पावर प्लांट भी कहा जाता है? तो एट का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का, एट का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि माइक्रोकॉन्डिया हो जाएगा, कॉर्डिया। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है? नाइन नंबर प्रश्न है कि किस देश की गायें टी कप काऊ के नाम से भी जानी जाती है? किस देश की गायें टी कप काऊ के नाम से जानी जाती है? तो नाइन का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि अपना भारत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट, आप सभी का अगला प्रश्न है कि गाय की सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल कौन सी है? यह कहाँ पर है? गाय की सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है। तो आ, दस का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का साहीवाल। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा साहीवाल। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का ग्यारह नंबर प्रश्न है कि आरएनए का प्राथमिक कार्य क्या होता है? आरएनए का प्राथमिक कार्य क्या होता है? तो ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का प्रोटीन संश्लेषण हो जाएगा। प्रोटीन संश्लेषण ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं आप सभी का बारह नंबर प्रश्न है कि राइबोसोम्स होते हैं, राइबोसोम्स होते हैं। तो बारह का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि आरएनए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते तेरह नंबर की सबसे पहले डीएनए को अलग कित, आ, किसने किया था? सबसे पहले डीएनए को अलग किसने किया था? तो तेरह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि फोबस लेवेने ने हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं चौदह नंबर कि फलीदार पादपों की जड़ों में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नत्रजन स्थिरीकरण जीवाणु है। तो चौदह का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि सहजीवी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
चलिए अगला प्रश्न है कि अवायवीय स्थिति में जैविक पदार्थ के जीवाणु अपघटक को क्या कहते हैं? तो पंद्रह का जगह ए यानी कि किण्वनीकरण हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि जीवों के निम्नलिखित प्रकार में से छत्रक किससे समृद्ध है? तो सोलह का हो जाएगा सी यानी कि कवक। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं। आप सभी का सत्रह नंबर प्रश्न है कि ईस्ट मिलाने पर गूंथे हुए आटे के उठने का क्या कारण है? तो सत्रह का हो जाएगा आप सभी का डी यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस का निर्मोचन होता है। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कि ब्रेड बनाने में इस्तेमाल किए जाने वाला खमीर है। ब्रेड बनाने में इस्तेमाल किए जाने वाला खमीर क्या हो जाएगा? तो 18 का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि किण्वन के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। किण्वन के लिए उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं उन्नीस नंबर की निम्नलिखित में से किसे बडिंग बडिंग के माध्यम से तैयार किया जाता है? तो उन्नीस का जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि ईस्ट। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी नंबर है कि हल्लीकर नस्ल की गाय का मूल स्थान कहाँ माना जाता है? हल्लीकर नस्ल की गाय का मूल स्थान कहाँ माना जाता है? तो ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि मैसूर में। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी वन नंबर की विश्व में सर्वाधिक भैंसों भैंसें किस देश में पाई जाती है? विश्व में सर्वाधिक भैंसें किस देश में पाई जाती है? तो ट्वेंटी वन का हो जाएगा आप सभी का option number option number D यानी कि भारत में। चलिए अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी टू नंबर की सबसे ज़्यादा वसा किस भैंस के दूध में पाई जाती है? सबसे ज़्यादा वसा किस भैंस के दूध में पाई जाती है? तो ट्वेंटी टू का हो जाएगा बी यानी कि भादवारी, भादवारी भैंस में, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले प्रश्न को बात करते हैं ट्वेंटी थ्री नंबर है कि भारत में दूध में सर्वाधिक वसा प्रतिशत रखने वाली भैंस की नस्ल है। तो ये हो जाएगा आप सभी का भदवारी हो जाएगा।
चलिए अगला प्रश्न है कि मानव मूत्र का पीएच मान कितना होता है? तो मानव मूत्र के पीएच मान की बात करते तो ये हो जाएगा आप सभी का बी यानी कि सिक्स हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आज की इस क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। आप सभी को क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज की क्लास आप सभी को अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। और एक और मोस्ट इंपोर्टेंट जानकारी आप सभी के लिए कि अगर आप सभी भी आरपीएफ एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं, अगर आप सभी को previous question model paper practice से चाहिए तो इसी चैनल के ऊपर ऐसे बहुत सारे क्लास को अपलोड किया गया जो कि आप सभी के सफलता के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप लोग भी उस क्लास को नहीं देखे तो प्लीज़ जाकर के आप लोग इस चैनल के ऊपर चेक कर सकते हैं, जो कि वहां पर आप सभी के लिए ऐसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास देखने को मिल जाएंगे। तो आज की इस क्लास को स्टूडेंट यहीं तक एंड करते हैं। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching my class.